अस्सलाम वालेकुम आज हम लेके आए बहुत ही मज़ेदार चटपटे से achar की recipe. तो ये बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत ही आसान है, घर के मसालों से बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। दाल चावल के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ, रोटी के साथ। जब भी कुछ ना हो इस तरह का achar बना के रखें और इजीली आप खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, खट्टा, तीखा, chatpata सा बनकर रेडी होता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कितना मज़ेदार दिख रहा है ना। तो बनाना भी बहुत ही आसान है और आप चार से पाँच महीनों के लिए स्टोर कर कर रख सकते हैं आराम से। और जब भी मन करे chatpata सा achar खाने का तो खा सकते हैं। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हमने ली हैं। तो सबसे पहले हमने मूली ली है। मूली को मतलब जो भी हमने लिया है मूली मिर्ची, इनको अच्छे से धो दिया है और इसको हमने अच्छे से पोंछ लिया है ताकि इसमें गीलापन ना रहे, नहीं तो फिर achar ख़राब हो सकता है। तो मूली हमने ली है दो से तीन मीडियम साइज़ की मूली है और उसको हमने कट कर लिया है। यहाँ पर गाजर हमने एक लिया है, मिर्ची ली है सात से आठ तीखी वाली और चार से पाँच हमने ली है फीकी वाली मिर्ची। लाल जो मिर्ची बिल्कुल तीखी नहीं है। और पाव कप के करीब मतलब पच्चीस से तीस कली ली है हमने लहसुन की। तो इससे लहसुन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही हेल्दी है और फ़ायदेमंद है लहसुन खाना। तो यहाँ पर हम एक कटोरा लेते हैं, इसमें ये सारी चीज़ें डाल देते हैं। ये हमने मूली डाल दी है, गाजर भी डाल देंगे और गाजर हमने एक ही लिया है, आप इक्वल भी ले सकते हैं या कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर लहसुन डाल दिए हमने और यहाँ पर हम डाल देंगे इसके अंदर ये लाल मिर्ची। लाल मिर्ची हमारी बिल्कुल भी तीखी नहीं है। और अब डालेंगे हम हरी मिर्ची। तो ये हरी मिर्ची से अच्छा थोड़ा सा स्पाइसी बनेगा हमारा achar. सारी चीज़ें डालकर इसको हम रख देते हैं साइड में और इसके लिए मसाले देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने पैन लिया है, पैन के अंदर डालेंगे एक चम्मच भरकर, मतलब एक टेबलस्पून के करीब हमने लिया है ज़ीरा, एक टेबलस्पून राई ली है काली वाली और सफ़ेद वाली राई ली हमने डेढ़ टेबलस्पून। चार से पाँच हमने ये सूखी वाली लाल मिर्च ली है, ये कम तीखी है, बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है। तो यहाँ पर ये भी ले लेंगे हम। और इसके अंदर आप वन फोर टीस्पून के करीब मेथी डाल सकते हैं या हाफ़ टी स्पून के करीब जो अक्खी मेथी होती है ना वो डाल सकते हैं। हमारे पास नहीं है तो हम इसके अंदर पाउडर डालने वाले हैं बाद में। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को हम हल्का सा भून लेते हैं। हल्का सा गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे और इसमें से अच्छी खुशबू आएंगी ना, तब इसकी गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे। इसको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है हमको, थोड़ा सा ही भूनना है ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर रहता है ना, जो नमी रहती है वो उड़ जाए। तो अब ये मसालों में से अच्छी खुशबू आने लगी है। अब हम डालेंगे इसके अंदर मेथी का पाउडर हाफ टी स्पून के करीब और इसको भी हल्का सा भून लेते हैं। मेरी मेथी की पाउडर भुनी हुई है क्योंकि मैं लड्डू बनाती हूँ तो मेथी की पाउडर मेरी हमेशा रेडी ही रहती है।
तो यहाँ पर हम मेथी की पाउडर डाल देंगे और एक बार थोड़ी सी चम्मच चला लेंगे। ध्यान रहे मसाले जलने नहीं चाहिए, इसीलिए गैस की फ्लेम लो रखकर ही इसकी भुनाई कर ले। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम हमने बंद कर दी है। अब इसको हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे, फिर इसको हम पीसने वाले हैं। तो ठंडा होने तक थोड़ा सा चम्मच चलाते रहेंगे ताकि अगर पैन गर्म हो तो मसाले जले नहीं। तो तो यहाँ पर मसाला ठंडा हो चुका था तो हमने इसको पीस लिया है। इसको हमने दरदरा सा पीसा है, बिल्कुल बारीक नहीं करना है, इसी तरह दरदरा सा रहने देंगे ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये जो मसाला हमने पीसा है achar का, ये हम डाल देंगे हमारे achar के अंदर और इसको हम रख देते हैं साइड में। अब इसके लिए चाहिए हमको तेल। तो सबसे पहले हमने सेम पैन लिया है। अब पैन के अंदर डालेंगे हाफ कप के करीब तेल, क्योंकि तेल से achar की लाइफ बढ़ जाती है। तो तेल हमने सनफ्लावर ऑयल यूज़ किया है। अगर आप राई का तेल यूज़ करना चाहते हैं ना, मस्टर्ड ऑयल, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो तेल को हम अच्छे से गर्म करेंगे और फिर गैस की फ्लेम बंद करके इसको हम ठंडा कर देंगे रूम टेम्परेचर पे। तेल हमारा ठंडा हो रहा है तब तक इसके अंदर बाकी मसाले डालते हैं। तो सबसे पहले हमने डाला है दो चम्मच भरकर मिर्ची पाउडर और एक चम्मच भरकर हल्दी पाउडर डाल दी है। और अब है ना हम डालेंगे इसके अंदर नमक। तो नमक हमने बड़े खाने के जो चम्मच होता है ना उस हिसाब से तीन चम्मच डाले हमने, ताकि नमक से हमारा achar अच्छे से chatpata सा बना रहे और जल्दी ख़राब ना हो। नमक और तेल इन चीज़ों से जल्दी ख़राब नहीं होता है achar. तो यहाँ पर हम डालेंगे इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए विनेगर। तो हमने वन फोर्थ कप विनेगर का यूज़ किया है और तब तक हमारा तेल भी अच्छा ठंडा हो चुका है, रूम टेम्परेचर पर आ चुका है। तो ये सारा तेल हम इसके अंदर डालने वाले हैं और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं नमक अगर आप टेस्ट करके देख सकते हैं कम ज़्यादा है तो अपने हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं अगर कम है तो। ठीक है, तो हमारा नमक बिल्कुल सही था, हमने चेक कर कर देख लिया था। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। तो देखा ना कितना बढ़िया सा और कितना आसान है ना बनाना। अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ी देर के लिए ना इसी तरह ढक के रहने देंगे। हमने इसको ओवरनाइट इसी बर्तन में रहने दिया था ढककर और फिर दूसरे दिन इसको हमने दूसरे जार में शिफ्ट किया था। तब तक क्या होता है तेल और मसाले है ना वो थोड़े से खींच लेता है achar के अंदर। तो हम आपको दिखा देते हैं नेक्स्ट डे का। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये हमने इस तरह से दूसरे दिन का ये हमारा achar है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना बढ़िया सा दिख रहा है ना। तो ये बहुत ही आसान है achar बनाना, इसको धूप में रखने की भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, दो से तीन दिन के बाद अगर आप खाएंगे ना तो इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ के आएगा, क्योंकि मसाले पूरे अंदर खींच लेगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही मज़ेदार सा हमारा achar बनकर रेडी है। तो आप भी इस तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई करें। recipe अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।